आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप लोग कैसे पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड आपके कौन-कौन से बैंक अकाउंट में लिंक है या कौन-कौन से बैंक अकाउंट में लिंक नहीं है। तो इसकी पूरी जानकारी हम आज की वीडियो में देने वाले हैं। दो मिनट के अंदर आप इस जानकारी को ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, कोई भी अपना एक ब्राउजर ओपन करना होगा। यहाँ पे हम क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हम U I D A I search करते हैं। तो यू आई डी ए आई की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं U I D I dot G O V dot in नाम की एक वेबसाइट ओपन हो जाती है। यू आई डी ए आई वही एजेंसी है जो आधार कार्ड को इशू करती है। तो जैसे ही आप इसे सर्च करोगे, ये एक गवर्नमेंट की वेबसाइट है, उसे ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इंटरफेस इस तरीके का दिखेगा। दूसरा स्टेप आपको लेना है, माई आधार नाम से एक ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे ही क्लिक करोगे, थर्ड ऑप्शन पे आपको जाना है। साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे गेट आधार, अपडेट आधार के बाद थर्ड ऑप्शन है आधार सर्विसेज का। और इसमें आप जब नीचे की साइड जाओगे और नीचे की साइड देखोगे तो check Aadhaar bank linking status, इस पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी। नीचे स्क्रॉल करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखेगा आधार नंबर, और इसके नंबर आ, इसके नीचे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना होगा, जो आपके आधार कार्ड पर बारह डिजिट का नंबर होगा वो आपको डालना होगा। दूसरा ऑप्शन नीचे आप देख सकते हैं एंटर सिक्योरिटी कोड नाम से आपको दिखेगा। इसके नीचे आपको ये सामने दिख रहा है जो कोड, वो कोड यहाँ पे एंटर करना होगा। ये कोड है वन फाइव डब्ल्यू डब्ल्यू एच। जो भी कोड हो वो यहाँ पे एंटर कर दीजिए, सही सही एंटर करिए, जो भी आपके सामने दिखे उसी कोड को एंटर करिए। उसके बाद सेंड ओ टी पी पे क्लिक करिए। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा। तो चलिए मैं ये डिटेल डाल देता हूँ। डिटेल डाल दी है मैंने, मेरे मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आ गया है। तो मैं मोबाइल नंबर पर देख के ओ टी पी यहाँ पर दर्ज कर देता हूँ। आपको भी यही स्टेप फॉलो करनी है। जैसे ही आप ओटीपी दर्ज करोगे उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। ओटीपी 10 मिनट के अंदर आपको एंटर करना है, वरना वो वैलिड नहीं रहेगा। चलिए मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, check Aadhaar bank linking status, congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. और यहाँ पे आधार नंबर की लास्ट की फोर डिजिट दिखाई जा रही हैं। इसके अलावा आधार आपका एक्टिव है, लिंकिंग है, और इसके अलावा आपको दिखाया जा रहा है कब लिंक हुआ था, उसकी डेट आ रही है, और कौन सी बैंक में आपका आधार कार्ड लिंक है वो भी यहाँ पे दिखाया जा रहा है। तो आपको यहाँ पे पूरी डिटेल दिखाई जाती है। आपके एक से अधिक बैंक अकाउंट हैं और उनमें आपका आधार कार्ड लिंक है, तो अलग-अलग बैंकों की डिटेल भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं कि आपका आधार कार्ड कौन कौन से बैंक अकाउंट में इस्तेमाल आप लोगों ने किया है। जिस बैंक की डिटेल ना आई उस बैंक में आपका आधार कार्ड लिंक नहीं है तो आप बैंक जाके लिंक भी करा सकते हैं। ये जानकारी आपको कैसी लगी वो comment करके बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा देना। धन्यवाद।